ठीक है आपने बहुत बिस्तार से बताया उम्मिद करते हैं जरूर वो लाभानमित होंगे ये सब अगर अपनाएंगे तो और दर्शकुर से बात कर लेते हैं जी क्या ना मावका अचा अचार जी अब टाइमिंग भी उस तरह इजाज़त नहीं दे रहा है कि हम और कॉल्स ले पाएं अगर वक्त रहा तो आगे हम कॉल लेंगे अब इशारा ये है कि हम राशियों के बारे में जिक्र करने बहुत सारे लोग इंतिजार भी करने हैं याद उनका कैसा रहने वाला है अचार आईए सबसे प्रथम बात करते हैं मेश रासी वाले लोगों के लिए आज रसनात्मक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी नौकरी में थोड़ी समश्या आ सकती है पर सिगर ही निदान हो जाएगा पढ़ाई में मन कम लगेगा खान पाट की अधिक्ता सिहत पर असर डाल सकती है और अब बात करते हैं वरशव रासी वाले लोगों के लिए आज आप खुद को एनर्जेटिक महसूस करेंगे इस उर्जा के साथ जिस काम को करेंगे वो समय पर पूरा हो जाएगा इस रासी के डॉक्टर्स अपने अनुभाव का अस्तेमाल सई रिसा में करें तो उन्हें जरूर सपलता मिलेगी आई अब बात करते हैं मिथुन रासी वाले लोगों के लोगों आज आपकी इच्छा सक्ति की कमी आपको भावनात्मक और मानसिक परिशानियों में पसा सकती है आज निवेश के जो नई अफसर आपको और आएं उन पर विचार करें लेकिन धन तभी लगाए जब आप उन योजनाओं का भली बाती अध्यान करने और अब बात करते हैं करक रासी वाले लोगों के लिए आज आपके व्यापार दंदे में खुब सपलता मिलेगी कामुन नपसे इसका ध्यान ज़रूर रखें व्यापार दंदों के लिए भावी उजना सपलता पुरवक्त संपन्न हों की आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सिंग रासी वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है परिवार में माहुल कुष्णमा बना रहेगा संतान की शिक्षा में उनम्ती होने की सम्मावना है पढ़ाई के परती उनकी गंबीरता बढ़ेगी अज हब बात करते हैं कन्यारासी वाले लोहों के आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं तुलारासी वाले लोहों के लिए आपके संबन्दों के प्रती त्याक से मधूरता आएगी, आज पहले कि अपेक्षा आर्थिक स्तती पे मजबूती आएगी, महिलाएं संतान के प्रती अति समेधन सीलता ना रखें, सहास्व पराकर्म के साथ किये गए प्रतीक कारिये में आपको आसा कि अनुरूफ सबलता प्राप्त हूँ, और अब बात करते हैं व्रश्ची क्लासी वाले लोहों के लिए, आज का दिन सामन्य रहेगा, नया वाहान लेने की उस्तती बन रही है, आज शांको घर में पार्टी का यूजन कर सकते हैं, मित्रों के सायोग से रुके कारिये पुरे हो जाएंगे, आएए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं धनुग्रासी वाले लोहों के, भावनात्पक तौर पर आप इस बात को लेकर एनश्चित और बेचेन रहेंगे कि आप क्या चाहते हैं, आर्थिक तौर पर सुधार के चलते हैं, आप आसानी से काफी वक्त से लंबित विल उधार चुका सकेंगे, और अब बात करते हैं मकर रासी वाले लोहों के, आज आपका सेहत को नजर अंदाज करना भाड़ी पड़ सकता है, आज आपके किसी से मुलाकात हो सकती है, सेहर सपाटे पर जाने का कारकम बन सकता है, जो आपकी उर्जा उर्ट्सा को तरोताजा कर देगा, और अब बात करते हैं कुमर रासी वाले लोहों के लिए, आज किस्मत आपके साथ रहेगी, आज आप कुछ से काम करने पर विचार करेंगे, तो फाइदा होगे, आपकिस्मत दिन अच्छा भीतेगा, नई दोस्त बरेंगे, इस रासी के वकीलों के लिए आज का दिन बेतर बात करते हैं में रासी वाले लोहों के लिए, आस पास के लोहों का सयोग आपको सुकत आनुभूती देगा, नया करार पाइदे मों प्रिक सकते हैं, लेकिन वो उमीद के प्तापिक लाब नहीं पंचाएंगे, निवेस करते समय जल्दी बाजी में निने लेने से बचे हैं यह है आज का मर अपना तासिखल, बहुत ही इसतार से बहुत ही बहुत ही बहतरीन अंदाज में आपने राश्यों के बारे मेरे प्रकाश जाला वाकई लोगों को सरूर लाभानित करेगा, बहुत बहुत धन्वाद आचारजी आपका, जी नमस्कार, तो शो में आज के भी जी अनमती, नमस्कार.